News 18 इंडिया पाकिस्तान में चुनाव और एक हफ़ते के अंदर सब सेट हो गया शरीफ खांदन सेट हो गया पाकिस्तान के पाँच और उसके जर्णल भी सेट है यानि बाप सेट, बेटा सेट, भाई सेट और बेटी भी सेट पाकिस्तान में पूरी फैमली सेट हो गया पाकिस्तान में पूरी फांदन सब सेट, सब की गोटी सेट हो गया पाकिस्तान में सेटिंग वाली सरकार फाइनल हो चुकी है नवाज और बिलावल का गट बंधन तैयार है नई सरकार बनेंगी लेकिन सवाल है कि पाकिस्तान की ये सरकार कब तक चलेगी क्या ये सरकार 2024 में ही गिर जाएगी इन सबसे उपर सबसे बड़ी बात ये कि ISI का एजेंडा सेट है क्योंकि इमरान खान सेट नहीं हो पाई बलकि वो और उनकी पार्टी और जीते हुए उमिदवार अब पूरी तरह से अपसेट हो चुके हैं क्योंकि सेट कराने वाली ऑक्सिजन का बटन तो जरीफ पैमली सत्ता में रहे इसके लिए जरीफ ने नवाज शरीफ को भी ऑक्सिजन दी भाई शेहबाज शरीफ और उनकी बेटी मरियम नवाज को भी ऑक्सिजन दी साथ में आक्सिजन वाली पॉलिटिक्स बिलावल भी करेंगी और उनके पिता आसिफ अली जर्दारी भी दोनों को सेना से मिलने वाली आक्सिजन का पाई खोल दिया गया है इमरान खान की पॉलिटिकल आक्सिजन वाला बटन तो बहुत पहले ही बंद किया जा चुका है पाकिस्तान के फॉजी प्रशासर ने जिस नई सरकार का फार्मूला तयार किया है उसके तहट सहबाज सरीफ को पाकिस्तान का नया प्रधान मंति बनाय जाएगा उन्हें सपोर्ट करने वाली पलिटिकल पाली पारटी पी-पी-पी के मुखिया आसिफ अनी जरदारी को पाकिस्तान का नए रास्पती बनाने की कावायद जल्द ही शुरू की जाएगी पाकिस्तान में नए रास्पती का जल्द ही चुनाव होना है इसके अलावा बिलावल भुट्टो को सिंद्ध का मुख्यमंत्री और मनियम नवाज को पंजाब का मुख्यमंत्री बनाने को कहा गया है यानि सिलेक्शन में पाकिस्तान के टॉप परिवार पूरी तरह से सेट कर दिये गए है एक तरह से पाकिस्तान के दो परिवारों को पूरे मुल्क का ठेका ते गया है और ऑक्सिजन पर चलने वाली इन सरकारों का ऑक्सिजन सिलेंडर पाकिस्तानी पाउच के पास है ये सब कैसे हुआ पाकिस्तान में कौन है जो सबसे स्यादा ठगा गया क्या वो इमरान खान है नहीं बिल्कुल नहीं हमने मैंडेट चोरी किया हम नहीं मानते वरना यहां पर अवाम के हजब को फिर वो दावत दे रहे है जिस सरा से हमारे मैंडेट पर डाका डाला गया है देश्यदगर्दों भत्ता खोरों पर मसल्ट किया गया है पाकिस्तान की पबलिक को जम्हूरियत मिले ना मिले पाकिस्तान के टॉप खानदान हर बार सेट हो जाते है और 2024 के चुनाओं में भी यही हुआ है पाकिस्तान में नई सरकार का फॉर्मिला देख कर सब हैरान है लेकिन इमरान खान परेशान है वैसे पाकिस्तान में सियासी क्या नफ़ा नुकसान है ये सब माइने नहीं रखता जब तक रावल पिड़नी वाले जार्नल के चेहरे पर मुसकान है सेटिंग ये हुई है कि नवाज शरीम पार्टी पीम एलन और बिलावल बुटो की पार्टी पीपी में डील हुचपी है पीपी अभी पीम एलन को बाहर से समर्थन देकी नाज शरीफ ने ािलन कर दिया है कि प्राधान मंत्री उनके भाई शरीफ होंगे नवाज ने ये भी एलन किया है कि उनकी बेटी मर्यम नवाज पञब परांथ की मुख्यमंत्री बनेंगी सवाल है कि पीपीपी से डील क्या हुए बिलावल को सिंद ब्रांट का सीम बनाया जाएगा और उनकी चाहपर एक बार फिर पिता आसेफ अली जर्दारी की पाकिस्तान का राश्टरपादी बनाने की तैयारी है प्रेजिडन्सी का एलेक्शन आए तो उस एलेक्शन में हिसा ले और इस मुल्क का सदर बने और मैं बताता हूँ कि मैं क्यों यह कह रहा हूँ मैं इसलिए नहीं कहना हूँ कि सदर सदारी साब मेरा वालत है और वो जाके प्रेजिडन्सी में बैठे है मैं इसलिए हूँ कि इस वक्त मेरा मुठक में एक आग फेल रहा है पाकिस्तान जल रहा है और अगर कोई हूँ वो सलáयत रखता है वो कपैसिटी रखता है इस आग को बचाने के लिए तो वो सदर आसिफ अली जरतारी साँभ है आसिफ अलीज जर्दारी जिने पाकिस्तान का मिस्टर 10% भी का जाता है उन्हें फौच की आक्सिजन बहुत काम आईगी क्योंकि आसी फ़लीज जर्दारी को पाकिस्तान का रास्पती बनायाने का मतलब है कि अगले पांस साल तक सरकार बदलने पर भी पाकिस्तान का कोई कानून उन्हें चुन नहीं पाएगा इसके अलावा जर्दारी को ये सपना भी दिखाए गया है कि आने वाले दो से तीन साल तक शहवाज शरीफ को परधान मंत्री बना रहने दिया जाए और उसके बाद बिलावल भुट्टो को नया परधान मंत्री बना दिया जाएगा तरसल पाकिस्तान में किसी भी पार्टी को बहुमत नहीं मिला है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहा है कि वो नवाज शरीफ की पार्टी को सरकार बनाने के लिए बाहर से समर्थन देखा जाए तो पाकिस्तान में वोट जिसको भी पड़ा जो भी फैसला आए उससे दो तो खांदान इस वक्त बहुत खुश है एक है भुटो फैमली और दूसरी है शरी फैमली देखा जाए तो इमरान खान और उनकी पार्टी को किनारे लगा कर पाकिस्तान में आर्मी भी सेट हो चुकी है जर्णल का रावल पिंडी हेट कौर्टर भी सेट है शहवाज को पी-म बनाने की तैयारी है मरियम को सीम बनाया जा रहा है जर्दारी को प्रिजडेंट हाउस भीचने का प्लैन बन चुका है अब ये सब कुछ हुआ कैसे डीन क्या हुई बिलावल की खुआहिश से लेकर नवाज की तकड़म तक सब बाते बहुत घौर से समझेगा पाकिस्तान की कुल 264 सीटों में पी-म एलन के पास 80 सीट है उन्हें निर्दलियों का भी समर्थन है पी-पी-पी को 54 सीटों पर जीत मिली है इन दोनों पार्टियों की सीट मिला दे तो उनके पास साधारन बहुमत वाले नंबर हो चुगे है 264 सीटों पर जुनाव के बहुमत के लिए 133 सीट चाही और नवास बिलावल के गट बंधन के पास 134 सीट हो चुगी है या कहें कि पाकिस्तान के दो खांदान सेट हो चुगे हैं जबकि 92 इंडिपेंडेंट हो में दोरों के चीप के पावजूर इमरान खान के हाथ में कटोरा बरकरार है इसकी वज़ा भी पाकिस्तान के आर्मी है जिसने इस सारा खेल रचा इमरान खान को जेल भीजा सजा तिलवाई उनकी पार्टी का सिंबल ले लिया गया और करवाई कैई थामा के कराए कैई गाई काम्टिं के दारान पूरी तरह से थोखा धाड़ी की गाई How do I see things shaping up? I don't see this coalition government lasting for a long time. And quite frankly, given the accusations that have been made regarding the election, the integrity of the elections, I don't think any government which comes will be able to withstand the demand for other elections, better managed elections, more honest elections, in the near future. So I don't think more than six to nine months, and they'll have to go in for new elections. पाकिस्तान के केंद्र में भी नवाज बॉस और पाकिस्तान के सबसे पावर्फूल सूबे मनजाब में भी नवाज बॉस नवाज के आलोचक भी से बहुत बड़ा खेला कह रहे हैं, जो नवाज ने अपनी शर्तों पर इमरान खान के साथ तो किया है, बिलावल को भी अपने हिसाब से राजी कर भी नवाज बताना चाहते हैं कि वोकिन मेकर, उन्हें के हिसाब से पाकिस्तान में बच्जाब से लेकर सिंद्ध और राष्ट्रती भवन के सत्ता को सिट किया लेकिन वो भूल गए हैं कि असली खिलाडी तो पाकिस्तान की वाज है इसलिए एक बार फिर देखी पाकिस्तान की पॉलिटेक्स वाली गैस यानि आकसीजन चैमबर जिसका कंट्रोल पुरी तरह जर्णल आसिम मुनीर के पास है नवाज शरीफ और भुटो खानदान की आकसी चल रही है और उसमें कोई दखल नहीं दे सकता ये बात जर्दारी और नवाज शरीफ दोनों को बहुत अच्छी तरह से पता है वो जानते हैं कि पाकिस्तानी वाज आगे उन्हें भी अपने हिसाब से इस्तमाल करेगी और मौका आया तो इमरान खान की तरह टंप भी कर द झाल झाल